दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं पोस्ट ऑफिस में एजेंट के द्वारा आरडी शेड्यूल जो जमा किया जाए उसका लिस्ट kaise banta hai. तो सबसे पहले आप यहाँ आईडी लॉगिन कीजिएगा, फिर इस पर पासवर्ड पे अनसेव कर दीजिए। फिर यहाँ पे आप जाएंगे अकाउंट सेक्शन में, फिर उसके बाद जाएंगे एजेंट, उससे ऊपर वाले एजेंट अपडेट स्क्रीन में, फिर उसके बाद जो स्पेस खुलेगा इस तरह के। सबसे पहले आपको पेज बड़ा करके सबसे पहले कैश में टिक कराना है, अगर कैश में जमा होता है इसलिए कैश में, और फिर बाद में आपको अकाउंट नंबर, जो आपका अकाउंट नंबर होता है उसमें आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ जो आप देख रहे हैं वहाँ से आप पेज आगे या पीछे करके जो हाँ भी अकाउंट हो आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं चार से दस जो लिखा हुआ वो पेज की संख्या है, यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया है। जो जो भी अकाउंट होगा आपको जिस जिसका शेड्यूल बनाना हो जिसका उसका आप सेलेक्ट करके आप इस प्रक्रिया के द्वारा अपना लिस्ट तैयार कर सकते हैं। तो सब में चेक मार्क कर देना है और फिर आगे पीछे मूविंग फॉरवर्ड करके आपको देख लेना है कि वो अकाउंट नंबर किस पेज पे है और उसको क्लिक करके सेव बटन पे क्लिक करना है। फिर उसके बाद आपको हर एक शेड्यूल में तो एक महीना, किसी में दो महीना, किसी में चार महीना जमा करने होंगे। तो जो एक महीना उसको छोड़ देंगे और जिसमें अगर दो महीना हो, दो महीना मैं जमा कर रहा हूँ तो देखिए मैंने यहाँ पे दो कर दिया और नीचे के सेव बटन पर क्लिक कर दिया। अब वो दो महीना का जमा होगा। उसके बाद मैं पे ऑल इंस्टॉलमेंट पे आप करेंगे तो आपका रिपोर्ट जनरेट होगा। वो देख लेते हैं। जब आप किसी को एक महीना हो तो उसको आप छोड़ देंगे, अगर किसी में दो महीना तीन महीना हो तो आप ऐसे ही करके उसको सेव बटन पे क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने एक दूसरा पेज खुलेगा जिसमें आपको रिपोर्ट देख रहे हैं रेफरेंस नंबर दिया जाता है जिसको आपको नोट कर लेना है। यही रेफरेंस नंबर से आपको पोस्ट ऑफिस में आरडी संख्या जमा होगी, उसमें पता चलेगा कि आपके इस संख्या में कितने आरडी हैं, कितने खाते हैं। फिर आप रिपोर्ट सेक्शन पे जाके उस आईडी जो आपने नोट किया है उसको इसमें इंसर्ट करेंगे और फिर इस पे नीचे जो आप हाईलाइट देख रहे हैं स्टेटस, उसमें आप सक्सेस को क्लिक करके सर्च पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे पीडीएफ का ऑप्शन आता है, आप उसको ओके करके उसको डाउनलोड कर लेंगे और यहाँ से ओपन करके आप इसको प्रिंट कर लेंगे। और यही प्रिंट आपको लेके पोस्ट ऑफिस में जाना है और वहाँ डाक बाबू को देके आप इसका जमा कर सकते हैं। Thank you.